हेलो एवरीवन, मैं कहना चाहती हूँ कि आप पार्ट फाइव को देखने से पहले अगर आप लोगों ने उसके पहले वीडियो नहीं देखे हैं तो आप एक बार देख लीजिए ताकि आपको स्टोरी आगे समझने में आसानी हो। तो फिर चलिए बिना टाइम गवाए हम लोग पार्ट फाइव की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि तियानलिन अब अच्छा पापा बन गया है एंड उसे अपनी गलती का भी एहसास हो गया है। फिर हम लोग यहाँ पर आते हैं जहाँ पर जिशिंग ने सारा मामला अपनी बातों से संभाल लिया होता है, पर जीतुंग वहाँ पर आ जाती है एंड जीतुंग को भी पता चल जाता है कि मैं जैसा सोच रही थी वैसा तो कुछ भी नहीं है। तो फिर वो वहाँ से जाने लगती है तो जीशेंग उसका पीछा करने लगता है एंड गार्ड्स को मारने की वजह से जीतोंग को पैर में चोट लगी होती है तो जीशेंग उसे कहता है कि तुम्हें हॉस्पिटल जाना चाहिए एंड उसे ज़बरदस्ती उठाकर उसकी स्कूटी में बिठा देता है। फिर वो घुटने पर लगी हुई जीतोंग की चोट को देखता है एंड कहता है कि ये उस टाइम की ही है ना, क्या अभी भी तुम्हें दर्द होता है? फिर वो एक टकले आदमी से ज़बरदस्ती ज़्यादा पैसे देकर उसका हेलमेट ले लेता है एंड जीतोंग को स्कूटी में ही अपने साथ हॉस्पिटल ले जाने लगता है। एंड हॉस्पिटल में आकर बेचारा खुद खून को देखकर डर जाता है एंड वहीं पर ही बेहोश हो जाता है। फिर वो एक सपना देखता है जिसमें सात साल वाला जिशेंग होता है, उसके हाथ में कांच का टुकड़ा होता है एंड सारी तरफ खून ही खून बिखरा होता है एंड बोल रहा होता है कि इतना सारा खून वो मैं नहीं था, सच में मैंने ये नहीं किया। एंड जीतोंग भी तभी उसके पास ही बैठी होती है तो जीशेंग की ऐसी हालत देखकर वो उसे उठा देती है एंड पूछती है कि क्या तुम ठीक हो, कि तभी वहाँ पर सीटीओ आ जाता है तो जीतोंग वहाँ से जाने लगती है। तो जीशेंग उसे रोक कर कहता है कि ओ मैडम कहाँ चली तुम, बिना चाबी के कैसे घर पर जाऊंगी, एंड खुद उसके घर तक चला आता है। एंड इतना ही नहीं, जीतोंग के मना करने के बावजूद भी वो उसके घर में घुस जाता है एंड उसके लिए खाना भी बनाता है एंड कहता है कि मुझे भी एक सुपरस्टार का घर देखना था इसीलिए मैं आया। उस पर जीतोंग उसे कहती है कि अच्छा तो तुम्हें खाना बनाना भी आता है। तो जिशिंग उसे कहता है कि पहले हम लोग गरीब हुआ करते थे एंड मेरी आंटी और मैं एक दूसरे के भरोसे पर जीते थे। उसकी ऐसी बातें सुनकर जीतोंग को भी थोड़ा बुरा लगता है। फिर वो दोनों खाना खा रहे होते हैं। उसके बाद जीशिंग वहाँ से चला जाता है एंड एक साइकियाट्रिस्ट के पास अपना इलाज करवा रहा होता है। यहाँ से वो सीधा जीतोंग के पास कन्वीनियंस स्टोर में जाता है एंड उसे कंपनी फिर से ज्वाइन करने के लिए मना रहा होता है, पर जीतोंग तो मानती नहीं। एंड इसी तरह रात पर जिशेंग जीतोंग के घर पर आया होता है एंड उसके लिए खाना प्रिपेयर करके रखा होता है कि तभी जीतोंग वहाँ पर आ जाती है एंड उसके घर पर देखकर उसे गुस्सा होने लगती है, उस पर गुस्सा होने लगती है। तो जिशेंग उसे सॉरी कहता है एंड कहता है कि तुम प्लीज़ कंपनी वापस आ जाओ, ये सब मेरी गलती है और इस गलती की वजह से मैं अब पछता रहा हूँ। पर जीतोंग तो उसे मार कर भगा देती है। अगले दिन सुबह जीतोंग कंपनी आ जाती है उसका असिस्टेंट वाला जॉब करने के लिए एंड ये देखकर C T O shock and Jisheng rock, यानी कि जीशेंग उसे देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है। फिर यहाँ पर स्कूल में तियानलिन आया होता है एंड फिर वो चिंग से मिलता है। इतना ही नहीं, तियानलिन तो चिंग को एक बॉल लगने की वजह से बचाता भी है। एंड जल्द ही इन दोनों की भी स्टोरी आगे बढ़ने वाली है, ये हमें आगे के एपिसोड में दिखाया जाएगा। अगले दिन जीशेंग जीतोंग के लिए मील लेकर आया होता है तो जीतोंग उसे कहती है कि मैं अपना टिफ़िन लेकर आई हूँ एंड मैंने खाना खा लिया है। तो जीशेंग उसका टिफ़िन छीन कर उसका जो मील लाया होता है वो रखकर वापस ऑफिस में आ जाता है। फिर वो लोग कैफेटेरिया में होते हैं एंड सीटीओ उसे पूछता है कि क्या तुम चैन जीतोंग को पसंद करते हो। एंड यहाँ पर तो जीशेंग स्ट्रेट फॉरवर्ड उसे जवाब दे देता है कि हाँ मैं उसे पसंद करता हूँ एंड मैं इस बार मजाक नहीं कर रहा। एंड ये पार्ट यही ही ख़त्म हो जाता है। अगर गाइस आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड वीडियो को शेयर करना एंड कमेंट करके मुझे बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। एंड मैं मिलती हूँ तुमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।